अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको रवे का दानेदार हलवा बनाना बताएंगे। आप देख सकते हैं कितना दानेदार ये हलवा बना है। तो प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रवे का हलवा बनाना। इसके लिए देखिए हमने यहाँ पे इस तरीके का एक बर्तन ले रखा है। इसमें हमने ये पौना कप शक्कर यानी चीनी रखी है। इसमें हम इसी कप से दो कप पानी रखेंगे और इसको हमें तब तक पकाना है जब तक चीनी घुल ना जाए। तो चलिए जब तक चीनी पकती है इसको दूसरी साइड कर देते हैं और इधर हम रवा भूनने की तैयारी कर लेते हैं। इसके लिए हमने देखिए एक कढ़ाई ली है इस तरीके से। उसमें हमने देसी घी रखा है इस चम्मच से दो चम्मच भर के। और अब इसमें हम दो छोटी इलायची और दो से तीन लौंग रखेंगे, छोटी इलायची यानी हरी इलायची, और इसको कुछ सेकंड के लिए पकाएंगे इसमें। उसके बाद इसमें हम रवा रखेंगे। रवा एक कप रखेंगे उसी कप से जिससे हमने चीनी और पानी नापा था। और इसको हम मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक रवे का कलर चेंज ना हो जाए। इसको आपको चलाते हुए भूनना है मीडियम फ्लेम पर ही। इधर देखिए हमारी शक्कर घुल चुकी है, चाशनी अच्छे से बन चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और रवे को हम अच्छी तरीके से भून लेते हैं। ये देखिए रवा हमारा भुन चुका है, इसका कलर चेंज हो चुका है। इसी तरीके हमें कंटिन्यू चलाते हुए इसको इतना ही भूनना है बस, इससे ज़्यादा नहीं भूनना है ना इससे कम भूनना है। अब इसमें हम वो चाशनी डालेंगे जो हमने अभी बनाई है। और चाशनी को डालने के बाद भी हमें मीडियम फ्लेम पर इसको पकाना है जब तक ये हलवा गाढ़ा ना हो जाए, अच्छे तरीके से बन ना जाए। साथ ही इसमें हमने कुछ मेवे डाले हैं, आप अपनी पसंद से ऐड करिएगा। और इसको हमें मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए देखिए हम बना रहे हैं और ये गाढ़ा होने लगा है लगभग। ये देखिए इसी तरीके हमें चलाते हुए इसको बना लेना है अच्छी तरीके से। ये देखिए गाढ़ा हो चुका है, हलवा मेरा रेडी हो चुका है। अब इसको हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसको हम सर्व कर लेते हैं गर्मा गर्म। ये देखिए हमने यहाँ पे सर्व कर लिया है और आप देख सकते हैं कि हलवा कितना दानेदार बना है। इस तरीके से आप इसको बनाइएगा तो इंशाल्लाह आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आने वाली है। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे like करिएगा, फैमिली एंड फ्रेंड में शेयर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।